नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Gujarat में बीजेपी की प्रचंड जीत हुई है। अब की बार या यूं कहें सातवीं बार भी Gujarat में बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। पर बीजेपी की इस प्रचंड जीत से Aam Aadmi Party में भगदड़ मच गया है। खबरें ये सामने आ रही है और बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जो इक्का दुक्का सीटें Aam Aadmi Party के पाले में गई है वो Arvind Kejriwal को बड़ा झटका दे सकते हैं और ये सारे विधायक बीजेपी का था-, दामन थाम सकते हैं। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, Aam Aadmi Party ने सपना बहुत देखा था, लेकिन सपना तो साकार नहीं हुआ, लेकिन जो इक्की दुक्की सीटें आई भी है, पर खबर क्या सामने आ रही है, क्या वो भी बीजेपी के पाले में जाएंगे?
देखिए, अभी Aam Aadmi Party के पांच कैंडिडेट ऐसे हैं जो जीत रहे हैं, उसमें से दो जीत चुके हैं, तीन अभी आगे चल रहे हैं।
जी।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस Arvind Kejriwal के खेमे में जो मायूसी है Gujarat को लेकर, उसके कारण वहां पर भी भगदड़ मची हुई है। अभी Arvind Kejriwal की पार्टी का ये ट्रेंड रहा है, जहां जहां सरकार नहीं बनी विधायक नहीं रहेंगे, सरकार नहीं बनी सांसद नहीं रहेंगे, वो सब बाहर का रास्ता ही तय करते हैं। जैसे Gujarat की बात करते हैं, Gujarat में धीरे-धीरे जो महत्वाकांक्षा इसकी बढ़ी थी Arvind Kejriwal को, इस लेकर बढ़ी थी क्योंकि वहां पर जो नगर पालिका के, नगर निगम के चुनाव हुए थे, लोकल बॉडी इलेक्शन में सूरत और उसके आसपास के क्षेत्रों में भी Arvind Kejriwal की पार्टी के कुछ पार्षद बने थे, लेकिन बीस पच्चीस के से संख्या घटते घटते दस से भी कम हो गई। सारे के सारे धीरे धीरे Bharatiya Janata Party की तरफ से चले गए और अब जो पांच विधायक बनने वाले हैं, जिसमें से दो बन चुके हैं, वो भी अब उसी रास्ते पर जाने वाले हैं, क्योंकि जो स्थितियां हैं वो Aam Aadmi Party के दिल्ली के जो लोग हैं वही इसके ओर इशारा कर रहे हैं।
जी, हाँ।
Aam Aadmi Party के सेकंड लीड लेवल के नेताओं की बैठक हो रही है Gujarat को लेकर कि क्या हम उसको बचा पाएंगे, क्योंकि कुछ प्रत्याशियों ने तो फोन तक उठाना बंद कर दिया जब तीस हजार और छब्बीस हजार की बढ़त उन्हें मिलने लगी। उनको लग गया था कि अब Arvind Kejriwal ने जो बड़े-बड़े सपने दिखाए थे।
देखिए, जो आप अपडेट बता रहे थे कि पांच सीटें जीत सकती है, फिलहाल अगर चैनल पे नजर डालें तो वो आंकड़ा जो है वो बीजेपी का दोपहर के बाद से ही एक सौ अट्ठावन चल रहा था, ये घट गया है और ये घट के यहाँ पे चार से बढ़कर पांच हो गया है। मतलब फिलहाल का-, दो की तो जीत पक्की है, लेकिन जो बढ़त बनाए, बनाए हुए थे उसके आंकड़ों की बात करें तो फिलहाल अभी के हिसाब से ये जो आंकड़े हैं वो एक सौ सत्तावन, सोलह और आपको पांच सीटें Gujarat में मिलती हुई नजर आ रही है। पर बड़ी खबर ये है कि जितनी भी सीटें Aam Aadmi Party ले जाए उनके विधायक जो भी है वो बीजेपी के साथ संपर्क करने की तैयारी में है, एक बड़ी बैठक चल रही है। तो ये माना जाए कि Gujarat में Aam Aadmi Party के दफ्तर में ताला लग जाएगा?
बिल्कुल लगने की तैयारी भी हो गई है। Arvind Kejriwal जो बड़े-बड़े पोस्टर लगा रहे हैं वो Gujarat में नहीं दिल्ली में लगा रहे हैं। इनको लगता है कि Gujarat में अब सारा कारोबार बंद होने वाला है, वहां पर उनका कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में अब Gujarat जाने से Arvind Kejriwal कतराएंगे।
हम्म।
वहां पर जो कोई भी Arvind Kejriwal की पार्टी के बड़े नेता थे, जो लॉयल्टी दिखा सकते थे Arvind Kejriwal की तरफ, वो सारे के सारे हार चुके हैं।
हम्म। हम्म।
ये जितने लोग जीत रहे हैं, जिसमें से दो लोग जीत चुके हैं और तीन अभी बढ़त बनाए हुए हैं, जिनकी जीत की संभावना पूरी मानी जा रही है, क्योंकि कोई सोलह हजार से हैं, कोई छब्बीस हजार से हैं, कोई बयालीस हजार से हैं।
हम्म। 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 जी, जी।
तो इतने वोटों के मार्जिन जो चल रही है उसमें अंतिम दौर में उसको पीछे करना मुश्किल दिखाई पड़ रहा है, लगभग असंभव है।
हम्म। हम्म। जी।
तो लेकिन सबसे बड़ी बात तो यही है कि जिस तरीके से ट्रेंड चला है Aam Aadmi Party में, उसी से खौफ दिल्ली के इकाई को है जो Gujarat के साथ संपर्क में है, क्योंकि Arvind Kejriwal इस बीच Gujarat से पूरी तरह से कट गए। सुबह में जैसे ही रुझान सामने आने लगा, आप देखेंगे कि कोई भी Aam Aadmi Party का बड़ा नेता सामने में नहीं आया इसकी जिम्मेदारी लेने के लिए, इसकी बात करने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
भले ही Aam Aadmi Party के दिल्ली के दफ्तर पर राष्ट्रीय पार्टी बनने की चाहत जो थी वो पूरी होने के लिए ये लोगों ने पोस्टर लगा दिए, लेकिन अब जो खबर आ रही है उसमें यही बताया जा रहा है कि ये सारे के सारे विधायक अब Bharatiya Janata Party की तरफ रुख करने वाले हैं, क्योंकि इनको लग रहा है कि पहली बार किसी तरीके से Aam Aadmi Party का चुनाव के तरह Aam Aadmi Party के टिकट पर चुनाव तो जीत गए, लेकिन अब उन्हें अपने भविष्य की तरफ देखना है, जैसा कि पंजाब में हुआ था।
<laughs> जगी। हाँ। हम्म।
पंजाब में जब पिछली बार विधानसभा चुनाव हुआ तो विधानसभा चुनाव में भी Arvind Kejriwal की पार्टी एंट्री की थी। उस समय प्रमुख विपक्षी पार्टी बनी, लेकिन धीरे-धीरे चूंकि विपक्षी पार्टी में थी तो उस समय धीरे-धीरे Aam Aadmi Party के विधायक पार्टी छोड़ते गए।
हम्म।
उसी तरीके से जैसे कि पंजाब में भी चार लोकसभा सीटें Arvind Kejriwal की पार्टी Aam Aadmi Party ने जीती थी, लेकिन तीन के तीन सांसद इनसे नाता तोड़कर जा चुके थे।
हम्म।
तो जहां सरकार होती है वहां पर तो Aam Aadmi Party के नेता जो विधायक बनते हैं, जो पार्षद बनते हैं, वो सारे के सारे एकजुट रहते हैं, सरकार के साथ रह पाते हैं, क्योंकि उनको फायदा दिखता है।
हम्म।
लेकिन जहां-जहां सरकारें नहीं बनी है, जहां ये विपक्ष में भी हो, और Gujarat में तो विपक्ष में भी नहीं है, और छोटी पार्टी छोटी संख्या होने के कारण ये फायदा भी होता है विधायकों के साथ कि वो जो पार्टी तोड़ेंगे या पार्टी से अलग होंगे तो उनके लिए एंटी डिफेक्शन लॉ को ब्रिज करना कोई बड़ी बात नहीं होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पांच विधायक होंगे तो पांच में से दो तिहाई कितने होंगे, यानी कि तीन विधायक, दो विधायक भी पार्टी छोड़कर एक बार जाएंगे, दो बच जाएंगे, दो दोबारा चले जाएंगे, जो स्थितियां अभी बनी हुई है।
जी।
क्योंकि दिल्ली में जो Aam Aadmi Party है वहां से ये सूचना मिल रही है, वहां के लोग बता रहे हैं कि अभी यहां पर कुछ जो बैठकें चल रही है हिमाचल प्रदेश और Gujarat के चुनाव को लेकर, उसमें इस बात का शक जताया जा रहा है कि इन लोगों से संपर्क करो।
हाँ। हाँ।
जब कुछ लोगों ने संपर्क किया तो दो जो लोग थे Aam Aadmi Party के जो प्रत्याशी हैं, ये नाम की बात नहीं हो रही है क्योंकि नाम बताया ही नहीं गया, लेकिन ये सूत्र बता रहे हैं कि दो लोग फोन बंद करके रखे हुए हैं।
जी।
अब Aam Aadmi Party के दिल्ली के नेताओं से वो बातचीत भी करना नहीं चाहते हैं और दूसरे लोगों से जो बातचीत हुई है,
जी। करें, बातचीत करके करेंगे भी क्या, नतीजे तो उन्होंने देख लिए, उनका तो कोई फ्यूचर नहीं है जैसा कि आपने बताया।
बिल्कुल ये फ्यूचर नहीं है और वो चाहते भी नहीं हैं, क्योंकि Aam Aadmi Party में जो आला कमान कल्चर है वो Bharatiya Janata Party, Congress, यहां तक कि कांग्रेस की बात जो करते हैं कि Congress party में गांधी परिवार के अलावा किसी और की औकात नहीं है कि वो उनसे नजरें मिला के बात कर सके।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन उससे भी बड़ी स्थिति, उससे भी खतरनाक और भयानक स्थिति Aam Aadmi Party में है।
हम्म।
Aam Aadmi Party में Arvind Kejriwal के सामने कोई विधायक, सांसद या कि अब तो एक चीफ मिनिस्टर और भी हो गया, भगवंत मान की बात कर रहे हैं, ये लोग आमने सामने बैठने से कतराते हैं क्योंकि Arvind Kejriwal सबसे बड़ा तानाशाही रवैया दिखाने वाले नेता हैं।
जी।
इसीलिए वो हमेशा से, जब से 2014 के बाद राजनीति में आया, वो अपने इर्द गिर्द के सारे उन लोगों को पार्टी से निकाल दिया या फिर निकलने को मजबूर किया जो भी उनके साथ बैठ सकते थे, चाहे कुमार विश्वास हो, आशुतोष हो, आशीष खेतान हो, प्रशांत भूषण हो या योगेंद्र यादव हो, इतने जितने भी बड़े-बड़े नेता थे जिनको Arvind Kejriwal के साथ दोस्ताना व्यवहार था, वो उनके साथ बैठ सकते थे, डिस्कस कर सकते थे, उन लोगों को बाहर का रास्ता दिखाया। और दूसरे स्तर के जो नेता थे जो उनके सामने बात नहीं कर सकते, उन्हीं के साथ पार्टी चला रहा है। उसमें एकमात्र मनीष सिसोदिया उनके एहसानों तले दबा हुआ व्यक्ति है, इसलिए उनके साथ जुड़ा हुआ है। और अब Gujarat में यही होने वाला है क्योंकि सारे के सारे विधायक अब इनका साथ छोड़ने वाले हैं, क्योंकि ये लोग जो वादा करके आए थे, जो बातें बड़ी-बड़ी बातें करके वहां आए थे, और इन लोगों का जो पैसा लगा Gujarat चुनाव में, उसके बाद अब स्थितियां यही आई है कि ये सारे के सारे विधायक अपने भविष्य की तलाश करने लगे हैं कि उनका कैरियर कहां पर बेहतर हो सकता है।
हाँ। जी बिल्कुल, Gujarat चुनाव में बात करें Arvind Kejriwal के ऊपर कई तरह के आरोप भी लगे, टिकट बेचने का आरोप लगा, अब इतने महंगे महंगे कोई टिकट खरीदे, बाद में टिकट भी नहीं मिलता था। और जो बड़े बड़े चेहरे हैं, चाहे वो गोपाल इटालिया हो, इसुदान गढ़वी, जो सीएम फेस रहे, वो सब भी हार गए, तो क्या ही अस्तित्व बचेगा अब Gujarat में Aam Aadmi Party का?
बिल्कुल, और जहां तक बात आरोप की है, तो ये आरोप नहीं, एक तरह से सच्चाई है।
बिल्कुल।
Arvind Kejriwal की पार्टी ने वहां पर टिकट बांटे हैं पैसे लेकर, और यही पैसे कमाने की वसूली तंत्र जो इसकी थी, इसी के कारण केजरीवाल ने भर जड़ चढ़ बढ़कर पैसे वहां खर्च किए और पहले एक भाव भंगिमा बनाया, एक माहौल तैयार करने की कोशिश की कि जब तक हम टक्कर में अपने आप को दिखाएंगे नहीं, वही बात है कि जो दिखेगा नहीं वो बिकेगा कैसे।
जी।
और इसी एडवर्टीजमेंट पॉलिसी के कारण Arvind Kejriwal ने पहले माहौल बनाया और उसके बाद टिकटों के दाम तय किए कि किस विधानसभा क्षेत्र में कितना पैसा देकर आपको टिकट मिलेगा।
जी। हाँ। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
तो ये
तो Gujarat में क्या हुआ है आपने सभी ने देख लिया, पर Gujarat में एक बड़ी खबर सामने आ रही है। Aam Aadmi Party को करीब करीब पांच सीटें मिलती हुई नजर तो आ रही है, पर इसी बीच एक बड़ी खबर ये है कि ये जो पांच विधायक है वो बीजेपी के संपर्क में है, बीजेपी से संपर्क साधने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उनको भी दिख रहा है Arvind Kejriwal के सारे दावे खोखले हो गए। बड़े बड़े चेहरे जो Aam Aadmi Party की तरफ से चुनाव लड़ रहे थे वो सभी चेहरे फेल हो गए। और जो Arvind Kejriwal के दावों के साथ साथ जो वोटिंग परसेंटेज है उसकी बात ना करके अगर जो लोगों की रिव्यू की बात करें तो सभी का साथ सिर्फ और सिर्फ बीजेपी की तरफ ही जाता हुआ नजर आया है। और यही वजह है कि बीजेपी की प्रचंड जीत देखने को मिल रही है। इसीलिए Gujarat में बीजेपी का अस्तित्व बरकरार है। पीएम मोदी का जादू चल रहा है, अमित शाह की मेहनत रंग लाई है और यही खास वजह है कि Aam Aadmi Party के जो भी विधायक है वो अब बीजेपी का साथ देना चाहते हैं। अब देखना होगा ये जो बचे कुचे पांच विधायक है जिनकी जीत हुई है उनका अगला कदम क्या हो सकता है। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.